तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल होने वाले NXT के एपिसोड के बारे में, जो कि काफ़ी ना स्पेशल होने वाला है। और हमें पता है कल का जो NXT का एपिसोड है वो मतलब किसी पेपर व्यू लेवल से कम नहीं होने वाला, किसी पेपर व्यू से यहाँ पर कम नहीं होने वाला, क्योंकि वहाँ पर क्या कमाल कमाल के मैचेस हमें देखने को मिलने वाले हैं, कितने बड़े बड़े मैचेस होने वाले हैं। न्यू ईयर्स ईवल करके मतलब एपिसोड को होस्ट किया जा रहा है और यहाँ पर ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का यानी कि दो हज़ार इक्कीस का पहला NXT का शो होने वाला है। तो मुझे लग रहा है कल का शो काफ़ी है ना कमाल का होने वाला है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल होने वाले NXT के एपिसोड के बारे में, उसकी सारी चीज़ों के बारे में, सारे मैचेस के बारे में बात करेंगे, उनकी प्रेडिक्शन करने वाले हैं किस मैच में यहाँ पर कौन सा सुपरस्टार जीत सकता है। तो सारी चीज़ें होने वाली हैं इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो आज फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो कल का NXT का एपिसोड है न्यू ईयर्स ईविल, इसके यहाँ पर होस्ट होने वाले हैं डेक्स्टर लूमिस। डेक्स्टर लूमिस को यहाँ पर होस्ट बनाया गया और हम देख ही रहे हैं जब से वो होस्ट बने हैं काफ़ी सारे मैचेज उन्होंने अपनी तरफ से यहाँ पर इस मतलब इस नाइट में यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। तो सबसे पहले मैच की बात करें जो कि होने वाला है वो होने वाला है Santos Escobar versus Gran Metalik के बीच में, जो कि होने वाला है NXT क्रूजरवेट चैंपियनशिप के लिए। तो अभी लास्ट वीक NXT के एपिसोड में हमने देखा था जहां पर जो लूचा हाउस पार्टी है ग्रैंड मेटालिक और साथ ही लिंसे डोराडो वो NXT के अंदर गए थे और उसके बाद इनका मैच भी हमें देखने को मिला था इनकी टीम के साथ में, जो कि यहाँ पर उन्होंने इस मैच को जीत लिया था। तो उसी के बाद इनका मैच सेट हो चुका है और इसके बाद मतलब यहाँ पर ये क्रूजरवेट चैंपियनशिप का मैच होने वाला है। तो मैच तो मुझे लग रहा है मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाने वाला है, क्योंकि दोनों ही जो सुपरस्टार हैं वो लूचा लिब्रे सुपरस्टार हैं, क्रूजर वेट टाइप के रेसलर हैं, क्रूजर वेट ही रेसलर हैं। तो मुझे लग रहा है काफ़ी एक अच्छा मैच देने वाले हैं यहाँ पर। लेकिन टाइटल चेंज होने की उम्मीद तो मुझे यहाँ पर लगती नहीं, क्योंकि जो लूचा हाउस पार्टी है वो हमें पता है रॉकी मतलब टैग टीम है, रॉ के अंदर वो मतलब रहते हैं। NXT के अंदर तो मुझे लग रहा है वन टाइम अपीयरेंस के लिए गए हैं या फिर आगे का कुछ पता नहीं है। लेकिन टाइटल चेंज होने की यहाँ पर तो मुझे उम्मीद लगती नहीं है। तो मेरे हिसाब से इस मैच को यहाँ पर सैंटोस एस्कोबार ही जीतने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे लग रहा है ये मैच काफ़ी ज़्यादा अच्छा हमें देखने को मिल सकता है। अगले मैच की बात करें जो कि गाइस होने वाला है वो भी एक काफ़ी बड़ा मैच होने वाला है, जो कि होने वाला है Karrion Kross versus Damian Priest के बीच में। तो कैरियन क्रॉस ने भी काफ़ी टाइम बाद, मतलब काफ़ी टाइम तो नहीं कहेंगे, काफ़ी कह सकते हैं जल्दी रिकवरी कर ली अपनी इंजरी से और काफ़ी जल्दी उन्होंने अपना कमबैक कर लिया। और उसके बाद इनका मैच हमें डेमियन प्रीस्ट के साथ देखने को मिलने वाला है। वैसे काफ़ी सारे चांसेस ऐसा लग रहे थे कि वो फिन बैलर के सामने जाएंगे NXT टाइटल के लिए, लेकिन WWE शायद उस चीज़ को थोड़े कुछ टाइम बाद आगे चल के दिखाएगी। तो फिलहाल के लिए इनका मैच हमें देखने को मिलने वाला है डेमियन प्रीस्ट के साथ में। और दोनों ही सुपरस्टार यहाँ पर कह सकते हैं एक मतलब एक दूसरे के लेवल के सुपरस्टार हैं, काफ़ी बड़े सुपरस्टार हैं। तो मैच तो मुझे लग रहा है काफ़ी एक अच्छा मैच हमें देखने को मिलने वाला है। लेकिन रिजल्ट की बात आती है तो वही यहाँ पर मैं कैरियन क्रॉस को ही पिक करने वाला हूँ, क्योंकि कमबैक के बाद ये उनका पहला मैच है। तो मेरे हिसाब से अभी ये मैच को तो वो हारने वाले नहीं है, तो मेरे हिसाब से इस मैच को वो जीत जाएंगे।
और ये वाला भी कह सकते हैं मैच मुझे लग रहा है काफ़ी एक अच्छा मैच हमें देखने को मिल सकता है। अगले मैच की बात करें जो कि आज होने वाला है Tommaso Ciampa versus Timothy Thatcher के बीच में, जो कि होने वाला है एक फाइट पेट मैच। तो फाइट पेट मैच मतलब इससे पहले हमने एक ही देखा है जो कि हुआ था टिमोथी थैचर और साथ ही मैट रिडल के बीच में, एक अलग ही टाइप का स्टील केज वो मैच था। मतलब स्टील केज तो हम उसको बोलेंगे नहीं, एक अलग ही टाइप का कुछ मतलब ऑक्टागोन टाइप की रिंग हमें देखने को मिली थी जहाँ पर रोप्स वगैरह कुछ भी नहीं थी उस रिंग के अंदर। ऐसा लग रहा था हम यू एफ सी का कोई मैच देख रहे हैं ऑक्टागोन के अंदर। तो काफ़ी एक अलग ही यूनिक कॉन्सेप्ट वाला मैच हमें देखने को मिलने वाला है। और मैच तो मुझे पता ही है, मतलब कहने की ज़रूरत नहीं है, जो हमने वो वाला फाइट पिट देखा था मैं पता है कितना ज़्यादा वो बढ़िया गया था। तो बिल्कुल मुझे लग रहा है ये वाला मैच भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जाने वाला है। और रिजल्ट की बात करूँ तो मैं यहाँ पर टिमोथी थैचर को पिक करने वाला हूँ, क्योंकि इससे पहले भी जो फाइट पिट मैच हुआ था वो टिमोथी थैचर नहीं जीता था। तो मेरे हिसाब से शायद इस मैच को वो जीत जाएंगे। और डब्ल्यू डब्ल्यू ई चाहे तो टिमोथी थैचर के तौर पर मतलब उनके लिए ये एक स्टिपुलेशन, मतलब उनकी यहाँ पर ये स्पेशल स्टिपुलेशन बना के रख सकती है, जो कि कह सकते हैं उनके लिए ही होगी कि वो इसके अंदर मतलब अपने मैचेस हारे नहीं। इससे पहले भी वो इसके अंदर मैच जीत चुके हैं, तो मुझे लग रहा है इस मैच को भी यहाँ पर वो जीतते हुए नजर आएंगे। बाकी मैच तो मुझे लग रहा है ये दोनों सुपरस्टार भी काफ़ी अच्छा देने वाले हैं, क्योंकि टॉमासो चैम्पा ने भी काफ़ी अच्छी टक्कर दी है यहाँ पर टिमोथी थैचर को। इससे पहले भी इनका मैच हो चुका है, तो मुझे लग रहा है ये वाला मैच भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। यहाँ पर वैसे मेरी पिक होने वाली है टिमोथी थैचर की साइड। अगले मैच की बात करें जो कि आज होने वाला है रिया रिप्ली वर्सेस रकेल गोंजाल्विस के बीच में, जो कि होने वाला है एक लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मैच। तो इनकी फ्यूड तो हम काफ़ी टाइम से देख रहे हैं, मतलब कितने महीने हो गए इनकी फ्यूड को चलते हुए, लेकिन इनके फ्यूड में मैं अभी तक ऐसा नहीं है बोर हुआ हूँ, मुझे इनके फ्यूड में मज़े ही आ रहा है। और NXT के अंदर कह सकते हैं या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर अभी बात करें तो दोनों ऐसी वुमेन चली हैं जो कि काफ़ी पावर हाउस वुमेन है, दोनों के अंदर काफ़ी ज़्यादा दम है और बिना किसी टाइटल के, मतलब इन दोनों के पास मतलब चैंपियनशिप तो है नहीं है कोई भी यहाँ पर चैंपियन, बिना चैंपियनशिप इनकी जो फ्यूड है कह सकते हैं मेन इवेंट वाली फ्यूड चल रही है, काफ़ी लोग इसमें अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और कोई भी मतलब बोरियत तो मुझे इस मैच में मतलब इनकी तो फ्यूड मतलब काफ़ी है ना कमाल किया। इससे पहले भी हमने इनके मैचेस देखे हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे हुए हैं। और इस बार ये होने वाला है एक लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मैच, और हमें पता है NXT के अंदर NXT के अंदर ये दोनों वुमेन्स ने कितना ज़्यादा तहलका मचा के रखा है। तो लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मैच में मुझे लग रहा है ये दोनों एक दूसरे को दम से तोड़ने वाली हैं, क्योंकि हमें पता है लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मतलब लास्ट मैन स्टैंडिंग की बात करें उसका कॉन्सेप्ट ही कुछ अलग रहता है, आपके अपोनेंट को आपको उठने नहीं देना। तो मतलब वो देखते हैं किस टाइप से ये मैच हमें देखने को मिलता है। और रिजल्ट की बात करूँ तो यहाँ पर मैं पिक करने वाला हूँ रकेल गोंजाल्विस को, क्योंकि मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है रकेल गोंजाल्विस को इस मैच को जीतने की ज़रूरत है, क्योंकि रिया रिप्ली को लेके तो ऐसे रूमर्स आ ही रहे हैं कि वो शायद इस साल के रॉयल रंबल में आने वाली हैं, उसके बाद वो मेन रोस्टर में आ जाएंगी। तो रकेल गोंजाल्विस को ज़रूरत होगी कि वो मतलब रिया रिप्ली को हराएँ, तो वो उसके बाद थोड़ी ओवर निकल के आएँ, थोड़ी और ऊपर निकल के आएँ। तो इस फील्ड में अगर उनकी जीत होगी तो मेरे हिसाब से रकेल गोंजाल्विस को ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि रिया रिप्ली तो NXT के अंदर काफ़ी कुछ अचीव कर ही चुकी हैं। तो मेरे हिसाब से इस मैच को यहाँ पर रकेल गोंजाल्विस को जीतना चाहिए। तो मेरी पिक तो यहाँ पर उन्हीं की साइड होने वाली है कि यहाँ पर वो इस मैच को जीत जाएंगी। और शो के मेन इवेंट की बात करें तो आज वो मैच हमें देखने को मिलने वाला है Finn Balor versus Kyle O'Reilly के बीच में, जो कि होने वाला है NXT चैंपियनशिप के लिए।
तो हमने इससे पहले भी इनका मैच देखा था, N X T take over thirty one में हुआ था, जिसको मतलब मैच ऑफ the year का यहाँ पर N x T के अंदर अवार्ड मिला, जो कि हमने देखा ही था कितना ज़्यादा अच्छा मैच हुआ था। तो दोबारा से यहाँ पर ये दोनों सुपरस्टार एक दूसरे के सामने आने वाले हैं, तो किस टाइप का ये मैच होने वाला है, मतलब मैच तो ये अच्छा देने वाले हैं, लेकिन रिजल्ट इसका काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है कि इस मैच का जो रिजल्ट है वो किस तरीके से निकलेगा। क्योंकि फिन बैलर भी अपना टाइटल है, मुझे काइल ओ'राइली को क्या डब्ल्यू डब्ल्यू ई दोबारा से मतलब हरवाएगी तो वैसा भी मुझे लगता नहीं है। तो इस मैच के चलते मुझे लग रहा है ज़रूर से कुछ हमें देखने को मिलने वाला है, या तो किसी की इंटरफेरेंस हमें देखने को मिलेगी या कुछ भी हमें देखने को मिलेगा। मुझे लग रहा है इस मैच के चलते काफ़ी कुछ बड़ा होने वाला है, जो कि कल के न्यू ईयर्स ईविल के एपिसोड में काफ़ी कुछ धमाका कर सकता है। अब अगर कुछ पॉसिबिलिटी की बात करें, जैसे कि पीट डन का भी मतलब देख रहे हैं हम अभी N x T के अंदर उनकी फ्यूड जो है वो काइल ओ'राइली के साथ चल रही थी, फिन बैलर के साथ भी उनका फेस ऑफ हुआ था, तो हो सकता है इस मैच के चलते पीट डन आ जाए, वो इस मैच में इंटरफेयर कर दें, या फिर पता नहीं है एडम कोल भी कुछ कर सकते हैं इस मैच के चलते, क्या पता वो इंटरफेयर कर दें इस मैच में, काइल ओ'राइली को हरवा दें, क्या अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई अनडिस्प्यूटेड एरा को तोड़ना चाहे तो मतलब काफ़ी कुछ इस मैच के चलते हो सकता है। मुझे लग रहा है इस मैच में काफ़ी कुछ होने वाला है, मैच तो अच्छा जाने वाला है, वो देखते हैं क्या होता है, क्या पता मैच के बाद यहाँ पर आके कैरियन क्रॉस भी अटैक कर दें। काफ़ी पॉसिबिलिटी हैं, काफ़ी उम्मीदें हैं इस मैच से, तो काफ़ी कुछ हमें देखने को मिलेगा। लेकिन रिजल्ट की बात करूँ तो यहाँ पर तो मैं फिन बैलर को ही पिक करने वाला हूँ कि इस मैच को जीत के वो अपने टाइटल को रिटर्न कर लेंगे, क्योंकि आगे चल के मैं मैच देखना चाहता हूँ Finn Balor versus Karrion Kross के बीच में, तो इस वजह से यहाँ पर मैं फिन बैलर को पिक कर रहा हूँ। तो गाइस इतने सारे मैचेस हमें देखने को मिलने वाले हैं कल के N x T के न्यू ईयर्स ईविल के एपिसोड में। किसी पे पर व्यू से यहाँ पर ये कम एपिसोड लग नहीं रहा है, सारे जो मैचेज हैं वो अपने आप में काफ़ी बड़े बड़े मैचेज हैं। तो कमेंट करके आप लोग मुझे अपनी प्रेडिक्शन बता सकते हो कि कल के एपिसोड की आपकी क्या प्रेडिक्शन होने वाली है, आपके हिसाब से किस मैच में कौन सा सुपरस्टार जीत सकता है, आपकी क्या प्रेडिक्शन है मेरे मतलब इसके बारे में आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही गाइस इस वीडियो को लाइक की भी ना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बस फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार के, तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।